Hi everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब भी ठीक ही होंगे। आज जो रेमेडी मैं शेयर करने वाली हूँ, वैसे काफ़ी लोगों ने गेस कर लिया होगा, आज जो रेमेडी होने वाली है कि हम दूध जैसा रंग कैसे पा सकते हैं, अपने काले रंग से कैसे बचाव कर सकते हैं। ये नहीं मैं कहूँगी कि काला रंग जो है हमारा ख़राब होता है, बट उसमें क्या होता है, ड्राइनेस आ जाती है, डलनेस हो जाता है, डस्ट पॉल्यूशन की वजह से जो है हमारी जो चेहरे की जो चमक होती है वो सारी चली जाएगी। जो मैंने काफ़ी सारी आपको जो है प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको जो है फेस वॉश के बारे में बताया है। हिमालय का फेस वॉश बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि वैसे मेरी जो है ड्राई स्किन है, सेंसिटिव स्किन है, तो मैं उसको यूज़ करती हूँ। बहुत सारी ये काफ़ी सारी ऐसी जो रेमेडीज़ है मैं जो आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, आप उसे अप्लाई करिएगा। पर इसके लिए क्या करना पड़ता है, कंटिन्यूसली आपको हफ्ते में तीन बार यूज़ ज़रूर कीजिएगा। अगर आप लोगों की चाहे ड्राई स्किन हो, ऑयली स्किन हो, चाहे सेंसिटिव स्किन हो, चाहे आपके पास टाइम मिलता हो या ना, अगर आप अपनी स्किन को सुंदर बनाना चाहते हैं, अच्छा बनाना चाहते हैं, गोरा चिट्टा बनाना चाहते हैं, तो आप इसको जो है नाइट में भी इसको जो अप्लाई कर लीजिएगा और मॉर्निंग में इसको जो अच्छे से जो है फेस को वॉश कर सकते हैं। फेस को वॉश करने का मतलब मेरा ये मतलब नहीं है कि रात को आप पैक बनाएंगे तो रात को ही पूरी रात लगा रहेगा, नहीं, आपको सिर्फ पानी से उसको धोना होगा, ना कि आपको जो है साबुन या जेल जो भी आप फेस वॉश यूज़ करते हैं वो आप जो है चार से पाँच घंटे तक यूज़ मत कीजिएगा, आप उसे जो है मॉर्निंग में उसको यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से जो आज जो इंग्रेडिएंट बताने वाली बिल्कुल घरेलू मेथड है, मेथड है, तो आप लोग जो इस तरीके से करेंगे। वैसे मैं जो है आई बटन पे जो है काफ़ी सारी वीडियोस दे दूंगी, वहाँ पर से आप चेक कर सकते हैं। काफ़ी सारी जो है रेमेडीज़ है जिससे कि आप लोग जो है अपने रंग को जो है निखार सकते हैं, यहाँ तक कि सांवली रंग की त्वचा को भी जो है ब्राइटनेस कर सकते हैं, वाइट कर सकते हैं और जो अपनी जो है स्किन को ग्लो कर सकते हैं। क्योंकि हर एक इंसान चाहता है, यहाँ ये नहीं कहूँगी कि लेडीज़ को है, जेंट्स को है, यहाँ हर एक इंसान, हर एक उम्र का इंसान अपने आप को सुंदर बनाना चाहता है। अब आप देखते होंगे मैं बहुत सारी ऐसी रेमेडीज़ बताती हूँ और अपने फेस पे अप्लाई करती हूँ। अगर मेरे फेस को कुछ भी थोड़ा डैमेज होता है या कुछ भी कोई प्रॉब्लम होती तो मैं आप लोग के साथ वो शेयर ना करती। नेक्स्ट डे हो सकता है दो से चार दिन तक मेरी वो वीडियो ना आती। क्यों? क्योंकि आपको पता है अगर मेरी स्किन अगर ख़राब हो जाती तो इस वजह से जो है वो स्किन जो आप लोगों के सामने भी दिखती। तो जो भी मैं रेमेडी बताती हूँ इससे कोई ना साइड इफेक्ट होने वाला ना कोई हार्मफुल होने वाला है। आप लोग जो अगर आपको थोड़ा सा डाउट होता है तो आप जो है पैच टेस्ट ज़रूर कर लीजिएगा या अपने यहाँ पर नेक पे या कोहनी पे कर सकते हैं। इस तरीके से करेंगे तब आप देखिएगा कि इससे जो होगा हंड्रेड परसेंट आपको जो रिजल्ट भी मिलेगा और आपको जो है आपके सामने ही आपका चेहरा खिल उठेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो पसंद आ जाती है, अगर हेल्पफुल हो जाती है तो प्लीज़ इसे जो जाते जाते लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कर सकते हैं किसी भी सोशल मीडिया पे, व्हाट्सएप पे, ट्विटर पे, फेसबुक पे, जहां भी आप लोग जो एक्टिव रहते हैं। और साथ के साथ सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर फर्स्ट टाइम वीडियो को वॉच करें, नीचे रेड कलर का आपको दिखाई दे रहा होगा, वहाँ पर उसको खचक से इसको बटन को क्लिक कर दीजिए और छोटी सी बेल आइकन होगी उसे भी जो है प्रेस कर दीजिए। जब भी कोई मेरी लेटेस्ट वीडियो आएगी तो सबसे पहले आपको उसको जो है नोटिफिकेशन मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर। और हाँ, अगर ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगती है तो आप जो है प्रीवियस वीडियो भी देख सकते हैं। काफ़ी सारी ऐसी वीडियोज़ है जहाँ आप लोगों को रेमेडीज़ जो पसंद आने वाली है। चलिए स्टार्ट करते हैं।
Hello Friends, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब भी ठीक ही होंगे। देखिए आज जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कैसे हम अपने चेहरे की टैनिंग को दूर कर सकते हैं, कालेपन को दूर कर सकते हैं और घर बैठे हम अपने स्किन को कैसे गोरा कर सकते हैं। आप बॉडी के किसी भी हिस्से पे जो है अपने इस जो पैक को है आप लगा सकते हैं और लगाने का प्रोसेस वो भी मैं आपको आगे बताऊंगी। वैसे आपको सिर्फ दस से पंद्रह मिनट आपको अच्छे से मसाज करनी होगी। उसके बाद then आपको जो है पानी से वॉश कर लेना होगा, ठंडे पानी से। तो देखिए सबसे पहले मैं यहाँ लेने वाली हूँ एक से दो चम्मच जो है मैं मिल्क लूँगी। यहाँ पर जो है रॉ मिल्क मैंने लिया है, कच्चा दूध मैंने लिया है। ये देखिए, यहाँ मैं जो है एक चम्मच, डेढ़ चम्मच के बराबर जो है दूध ले रही हूँ। और इसके बाद हमें क्या लेना होगा, मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। हमें जो है सिर्फ दो रुपये की कॉफ़ी ही जो है हमारे लिए बहुत ज़्यादा बेहतर बेहतर काम करेगी और ये हमारी जो है टैनिंग की समस्या को दूर करेगी। अब आपको पता है कि ये हमारे जो है ब्रेन को हैप्पी तो करता है, साथ के साथ हमारी स्किन को भी जो है बहुत ज़्यादा जो है फ्लॉलेस कर देता है, ग्लोइंग करता है। साथ के साथ आपको पता होगा कि बड़े-बड़े पार्लर्स में जैसे जब भी आप जाते हैं तो कॉफ़ी फेस मास्क होता है, कॉफ़ी फेशियल होता है, जो हमारी स्किन को जो बहुत ज़्यादा दमकदार बना देता है, चमकदार बना देता है। तो इससे क्या करना है, आपको जो है पूरी एक दो रुपये की कॉफ़ी का एक पाउच लेना होगा। मीन्स जैसे समझ लीजिए आपको जो है एक स्पून के बराबर जो है आपको रखना होगा। मैं चलिए इसको सारा डाल देती हूँ, कितना है देखिए, ये पूरा जो है दो रुपये की कॉफ़ी आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद करेगी। अगर आपके पास एक परसेंट, अगर आपके पास कॉफ़ी पाउडर उस टाइम पे नहीं है तो आप क्या कीजिएगा, नटमेग को जो है ले सकते हैं, मतलब मीन्स जायफल को भी आप इसको ले सकते हैं। जायफल को जो है बट चुटकी भर आपको लेना होगा। अब मैं इसके अंदर जो है दूध और कॉफ़ी को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब हम इसके अंदर जो थर्ड इंग्रेडिएंट ऐड करने वाले हैं वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, आप उसको यूज़ ज़रूर कीजिएगा, तभी आप लोगों की जो सारी समस्या खत्म होगी। और इसके अंदर जो मैं लेने वाली हूँ कपूर, कपूर का पैकेट जो मैंने कई बार आपके साथ शेयर किया है कि भीमसैनी कपूर होनी चाहिए। अगर आपके पास पूजा की कपूर है तो आप वो भी ले सकते हैं। कपूर जो हमारे स्किन के जो है बहुत ज़्यादा दाग बेदाग को जो है ख़त्म कर देता है। ये देखिए मैं यहाँ जो है कपूर ले रही हूँ, इसको अच्छे से क्रश कर लीजिएगा। करने के बाद अब आप इसको जो अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। अब मैं इसमें जो एक फोर्थ इंग्रेडिएंट ऐड करूँगी वो भी बहुत ईजिली तरीके से आपको जो है घर पे मिल जाएगा। ये देखिए कॉफ़ी को अच्छे से मिक्स होने के बाद ही आप जो है दो से तीन मिनट के बाद ही अपने इसको फेस पे लगाइए, क्योंकि कपूर जो है थोड़ा सा इसको जो है मिक्स होने में, घुलने में थोड़ा सा टाइम लगता है। इसको जो लगातार आप इसको जो घोलते रहिएगा। और इसको इसके अंदर जो मैं ऐड करने वाली हूँ फोर्थ इंग्रेडिएंट जो है नारियल का तेल, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, बट मैं यहाँ नारियल का तेल इसलिए ले रही हूँ कि हमारी स्किन को जो विटामिन ई मिलेगा, जिससे हमारी स्किन जो है बहुत ज़्यादा ग्लोइंग करने लगेगी और एंटी एंटीऑक्सीडेंट होता है, जिससे कि हमारी स्किन को जो है अच्छे से टैनिंग की समस्या को ख़त्म करेगा। यहाँ मैंने जो हाफ स्पून के बराबर जो मैंने नारियल तेल ले लिया। अगर आपको नारियल तेल सूट नहीं करता तो आप इसके जगह जो है ऑलिव ऑयल भी ले सकते हैं या आलमंड ऑयल भी ले सकते हैं। इन सबको जो है आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, और याद रखिएगा किसी भी चीज़ को आपको गर्म नहीं लेना है, ना दूध को आपको गर्म दूध लेना है, ना आपको जो है नारियल के तेल को गर्म करना है। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप इसके अंदर एलोवेरा जेल को भी ऐड कर सकते हैं, जिससे कि आपकी जो है स्किन और ज़्यादा सुंदर भी हो जाए। और क्योंकि आपको पता है एंटीऑक्सीडेंट के साथ साथ हमारी स्किन को जो बहुत ज़्यादा खुशी तो लाता ही है, साथ ही साथ हमारी स्किन को जो बहुत ज़्यादा दमकने शुरू कर देता है, सुंदर दिखा देता है और हमारी स्किन को साफ़ करता है। डेड सेल्स को हटाकर जो है अच्छे से हमारे जो है चेहरे की मास्क जो हम लगाते हैं उसको हटा के जो हमारी स्किन को जो है अच्छा कर देता है, सुंदर कर देता है। साथ के साथ जो हमारे ऑयली स्किन होती है, पोर्स में जो ऑयली होती है वो जाके अंदर जब ये मसाज करेंगे तो सारे वो पोर्स जो है हमारे खुल जाते हैं और हेल्दी हो जाते हैं। ऐसे ट्रीटमेंट करने से आप लोगों की स्किन जो बहुत बैठ, घर बैठे ही जो है बहुत ही अच्छी हो जाएगी। वो भी घरेलू जो सारा ये घरेलू मेथड है, आप इसे जो कुछ ही मिनटों में अपनी स्किन को जो है बहुत सुंदर कर सकते हैं। चलिए अब इसको जो है लगा के दिखाती हूँ और उसके बाद फेस को वॉश करना है। बट पहले मैं चलिए अपना एक बार इसको जो है एक हैंड में लगा के दिखाती हूँ। देखिए इस तरीके का ये जो है पेस्ट होगा, थोड़ा सा आपको क्लोज दिखा देती हूँ। इस तरीके का ये पेस्ट होगा। अब इसको आपको बस जो है सर्कुलेशन मोशन में इसको अच्छे से मसाज करते रहना है। मसाज करने के बाद जैसे पंद्रह मिनट हो जाता है तो आप इसको ठंडे पानी से धोजिए या फिर कोई गीला कपड़ा है, कॉटन का कपड़ा है, तो आप इसको जो इससे साफ़ कर सकते हैं इस तरीके से। और आप इसे जो है तीन से चार घंटे के बाद ही जो है अपने जो है साबुन, जेल जो भी आप यूज़ करते हैं, लोशन को ही यूज़ कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं स्किन पे कितना ज़्यादा ग्लोइंग आना शुरू हो जाता है। इसी तरीके से आपकी स्किन भी जो है।
देखा आपने, इसे बनाने का तरीका, लगाने का तरीका, सभी चीज़ें जो है बहुत आसान है। आप इसे जो कुछ ही मिनटों में बना के जो है लगा सकते और अपने रंग को जो है निखार सकते। मैं ये नहीं कहूँगी कि काला रंग ख़राब होता है, बट ये होता है कि हमारी जो ब्राइटनेस आ जाती है, चेहरे पे ग्लो आना शुरू हो जाता है। हमें जो है किसी भी फेशियल ऑयल, सीरम की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना आपको जो किसी फाउंडेशन से जो अपने रंग को छुपाना पड़ेगा। आप अगर इसी तरीके से अप्लाई करेंगे, डेली यूज़ में करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और अपने खान पान पर ध्यान रखिएगा, अपने पानी पर ध्यान रखिएगा। जैसे अब धीरे धीरे summer स्टार्ट हो चुका है तो आप जितना अपने स्किन केयर पे ध्यान रखेंगे उतना ही आप लोगों को बेनिफिट मिलेगा। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को आज की वीडियो हेल्पफुल लगी होगी, अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो जाते जाते प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Bye bye, take care.